नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो आज की ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है आप सभी के लिए। अगर आप लोग प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत जो भी फॉर्म लेके अपलोड करते हैं या सत्यापन करते हैं, जैसे कि परियोजना स्तर से लेके आंगनबाड़ी सेविका सहायिका एवं महिला पर्यवेक्षिका के द्वारा फॉर्म को लेकर सत्यापन और उसके बाद अपलोड किया जाता है, तो आपको यहाँ पे कुछ मुख्य पॉइंट्स दिए जा रहे हैं जिसको ध्यान में रखते हुए आपको उस लाभार्थी महिला से फॉर्म लेकर सत्यापन करने के बाद अपलोड करना है। जैसे कि आप सभी को पता ही है कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत पहली बार गर्भवती होने पर उस लाभार्थी महिला को तीन किस्तों में पाँच हज़ार रुपये दिए जाते हैं और यहाँ पे कुछ गड़बड़ियों के कारण दूसरे, तीसरे या चौथे बार गर्भवती होने पर भी उस लाभार्थी महिला को इस योजना का लाभ दिया जा रहा है। तो उसी के संबंध में icds विभाग ने इस पत्र को जारी किया है, जिसमें कुछ कंडीशन दिए गए हैं किस प्रकार से आपको जो भी लाभार्थी हैं उनका चयन करना है। चलिए जानते हैं इस लेटर में और क्या-क्या दिशा निर्देश दिए गए हैं। आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हैं, पसंद ना आए तो आप लोग डिसलाइक भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए ये जो लेटर है वो चार चार दो हज़ार बाईस को जारी किए गए थे, लेकिन ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको बताना काफ़ी ज़रूरी था। संचिका संख्या है पंद्रह सौ छियासी, प्रेषक हैं निदेशक icds और सभी डीपीओ एवं सभी सीडीपीओ को पूरे बिहार में ये लेटर जारी किए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इस लेटर का जो विषय दिया गया है, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत लाभार्थियों के चयन के संबंध में। तो इस योजना के अंतर्गत आप लोग जिस भी लाभार्थी का चयन कर रहे हैं तो उसको यहाँ पे कुछ नियम एवं शर्तें हैं, उसको ध्यान में रखते हुए आपको चयन करना है। महाशय, उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि योजना अंतर्गत परियोजना में अनुश्रवण एवं अंकेक्षण के क्रम में पाया गया कि लाभार्थियों के दूसरे, तीसरे या उसके बाद गर्भवती होने पर भी उस महिला को लाभ की राशि दी गई है। जैसे कि विभाग का कहना है इस योजना के अंतर्गत लाभ दिए जाते हैं वो पहली बार गर्भवती होने के बाद दिए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं दूसरे, तीसरे या उसके बाद भी गर्भवती होने पर उस लाभार्थी महिला को लाभ की राशि दी गई है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत मार्गदर्शिका में स्पष्ट उल्लेखित है कि योजना अंतर्गत गर्भवती या धात्री महिला को उसके पहले जीवित संतान के जन्म पर इस योजना का लाभ दिया जाता है। और जैसे कि इस योजना के अंतर्गत चाहे लड़का हो या लड़की, जो भी बच्चे जन्म लेते हैं वो पहली बार जन्म लेने पर उनको ये राशि दी जाती है। यहाँ पे देखिएगा, योजना अंतर्गत लाभार्थी का आवेदन एकत्रित अपलोड एवं सत्यापन करने से पूर्व आपको निम्न बिंदुओं का ध्यान रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं लाभार्थी का एमसीपी कार्ड पूर्णतः भरा हुआ हो। ज्ञातव्य हो कि एमसीपी कार्ड स्वास्थ्य विभाग के कर्मी के द्वारा ही भरा जाता है, जिसमें महिला के गर्भ के संबंध में स्पष्ट उल्लेख रहता है। महिला पर्यवेक्षिका या आंगनबाड़ी सेविका सहायिका द्वारा यह सुनिश्चित किया जाए कि पंजीकरण के लिए लाभार्थी स्वयं तथा अपने पति द्वारा विधिवत रूप से हस्ताक्षरी वचन पत्र या सहमति पत्र तथा संगत दस्तावेजों के साथ निर्धारित आवेदन फॉर्म को देंगे। तो जैसे कि इस योजना का फॉर्म लेने से पहले आंगनबाड़ी सेविका सहायिका पहले यह सुनिश्चित कर लेंगी कि जो भी लाभार्थी हैं उनके और उनके पति द्वारा जो भी वचन पत्र या सहमति पत्र है उन पे उनका हस्ताक्षर होना चाहिए। साथ ही जो भी दस्तावेज वो अपने साथ दे रहे हैं उन पे भी उनका सिग्नेचर करना जरूरी है। आवेदन प्रपत्र पर आवेदक द्वारा सत्यापन किया गया हो कि उसका पहला गर्भ है तथा इसका सत्यापन आंगनबाड़ी सेविका एवं महिला पर्यवेक्षिका द्वारा भी किया जाना आवश्यक है। तो इन दोनों के सत्यापन के बाद ही जो ये फॉर्म है वो आगे भेजा जाएगा। जैसे कि पहले आपको सत्यापन कर लेना है, जो भी लाभार्थी है उनका पहला गर्भ है या नहीं है, इसको ध्यान में रखते हुए आपको ये फॉर्म आगे आपको भेजना है। उसके बाद इस फॉर्म को आगे भेजने पर परियोजना स्तर पर भी आवेदन अपलोड एवं सत्यापन के पूर्व आवेदन एवं संलग्नकों की जांच अवश्य कर लिया जाए। और जैसे कि परियोजना स्तर पर भी जो ये आवेदन अपलोड किए जाएंगे उससे पूर्व उनको भी ये सत्यापन कर लेना है कि ये सभी दस्तावेज सही हैं या नहीं। अतः निर्देश दिया जाता है कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में निहित प्रावधान के आलोक में लाभार्थी के आवेदन को अपलोड करना सुनिश्चित किया जाए। यहाँ पे नीचे देख सकते हैं icds के डायरेक्टर का सिग्नेचर दिया गया है। तो यहाँ पे पूरी तरह बात समझने के बाद ही आपको जो भी लाभार्थी हैं उनका चयन करना है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत किस प्रकार के लाभार्थियों का चयन करना है और आपको आ, सेविका सहायिका चाहे महिला पर्यवेक्षिका जो भी है सभी को पहले सत्यापित कर लेना है, उसके बाद ही आपको ये फॉर्म आगे आपको भेजना है। तो इस प्रकार से आपको चयन करने के बाद ही जो फॉर्म है वो आगे भेजना है। उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।